नमस्कार दोस्तों मैं हूं प्रिभाश्ट दोस्तों दर्भंगा जंजारपूर फॉर्बिस गंज होते हुए कटिहार तक के रेलरूट को बने हुए काफी समय हो चुका है यानि कि लगबग तीन महिने पहले इस रेलरूट को तयार कर लिया था फॉर्बिस गंज तक पूर इंटर सिटी के अनॉंसमेंट तो कर दी लेकिन अभी तक ये नहीं चली है कुछ समय पहले मीडिया रिपोर्ट्स आई थी कि कटी हार पटना इंटर सिटी को जोगबनी से चलाया जा सकता है साथी साथ जो अमरपाली एक्सप्रस है उसे लाया जा सकता है सराइगर रेलवे स्टेशन तर जिसके बाद लोगों की उमीद जग चुकी थी कि यहाँ पे इस रेल रूट को बड़ी सौगाते मिलने वाली है लेकिन दोस्तो अब यहाँ पे रेलवे प्लैन कर रहा है एक बड़ा जखका देने का दोस्तो क्या है यह जटका कैसे इस से यात्रियों को परिशानी होगी आज हम इसी पे बात करेंगे लेकिन दोस्तो उससे पहले में चाहूंगा यदि आपने चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर दे और कॉमेंट करके इस अबडेट पे आपकी क्या राया है क्या यहां पे बाली एक्स्प्रेस को जंजारपुर दर्भंगा रेल रूट पे आना चाहिए जरूर बताएं दोस्तो यदि हम यहां पे एक्शन की बात करें तो एक्शन लिया है बिहार के पूर्व उपमुख्य मंतरी टार किशोर प्रसाद जी ने जो कि आज से कुछ महिनों पहले हमारे बिहार के वाइस चीफ मिनिस्टर थे अब दोस्तो ये जाके मिले हैं हमारे देश के रेल मंतरी अश्वनी वैशनव जी से और वैशनव जी से मिलने के बाद उन्होंने यहां पे कई सारी डिमांट्स की हैं जो कि इस रेल रूट के यात्रियों के लिए एक बड़ा जटका है यहां पे आपको उनका ट्वीट दि परिचालन आमरे पाली तथा इंटर सिटी का परिचालन कटिहार जंक्षन से यतावत रखने हैं तो इन मिद्दों पर विस्तार पुर्वत चरचर चा हुई यानि कि यहां पे उन्होंने सबसे पहले तो वंद्य भारत एक्सप्रेस की डिमांड की है उसके साथी साथ उन्ह के लिए नई ट्रेन के डिमांड की है जो की रेलवे दे सकता है क्योंकि चांसेस काफी हाई है बहुत जल्दी श्रेन के अनॉंसमेंट हो सकती है लेकिन दोस्तो उसके बाद उन्होंने कटिहार से चलने वाली हमरपाली एक्सप्रेस और कटिहार पटना एंटर सिटी की बात की है उन्होंने यहाँ पे कहा है कि इन दोनों ट्रेनों का विस्तार नहीं होना चाहिए इन्हें चलना चाहिए कटियार रेलवेई स्टेशन सही जो की एक बड़ा जटका है दर्भंगा जंजारपूर रेल रूट के लिए दोस्तो इस अबडेट पे आपकी कराया है कॉमें करके जुरूट बता है उसना ही मिलेंट विडियोग साथ प्लेचेहन चपर